कि एक जमाने में हमारी यहां जो परिस्तित्यां थी उसके बात कहा जाने लगा था वाई इंडिया अब जो रिफॉर्म्स देश्ट में हुए हैं उनका जो प्रभाव दिखा है उसके बात कहा जा रहा है वाई नौट इंडिया अब जैसे पहले कहा जाता था कि जब टैक्स रेट इतने उंचे हैं तो वाई इंडिया आज यही लोग कहते हैं कि जहां सबसे अधिक कॉंपिटिटिट्यूट टैक्स रेट्स है तो वाई नौट इंडिया पहले रेगुलेशन्स और रूर्ट्स का जाल था तो स्वाभावी के रूप से चिंता के साथ निवेशक पुष्टे थे वाई इंडिया आज वही कह रहे हैं कि लेबर लो में इज और कॉंप्लाइंस हैं तो वाई नौट इंडिया पहले सवाल होता था कि इतना रेट टेप है तो वाई इंडिया अब वही लोग जब रेट कारपेट बिचा हुआ देखते हैं तो कहते हैं वाई नौट इंडिया पहले सिकायत होती थी कि इनोवेशन का कल्चर उतना नहीं है तो वाई इंडिया आज भारत के स्टार्ट अप इको सिस्टेम ते के ताकत देकर दुनिया विश्वाज से कह रही हैं वाई नौट इंडिया पहले पूछा जाता था कि हर काम में इतना सरकारी दखल है तो वाई इंडिया आज जब प्राइवेट पार्टिशिपरेशन पर वरोसा किया जा रहा है विदेशी निवेशकों को एंकरेज किया जा रहा है तो वही लोग पूछ रहे हैं वाई नौट इंडिया पहले सिकायत थी कि डिजिटल इंफास्ट्रेक्चर के अभाव में काम संभव नहीं तो वाई इंडिया आज जब इतना अधुनिक डिजिटल इको सिस्टीम हमारे है तो सेंटिमेंट है वाई नौट इंडिया